तो एक बड़ी और पावरफुल चक्री बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे दो पीवीसी पाइप के छोट छोटे टुकुडे तो इस प्रकार से आपको एक छोटा सा पीवीसी पाइप का टुकडा ले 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 हैं अब इस पीवीसी पाइप के एक सिर्य को उपर लखडी की मदद से इस जीकने मिटी को ठोक देना है चीकने मिटी के अच्छी तरह से ठोके जाने के बाद इसके उपर डाल देंगे हमारा रोकेट फ्यूल रोकेट फ्यूल को भी इसी लकडी की साहिता से अच्छे से ठोक देंगे ताकि रोकेट फ्यूल अच्छे से जम जाए और हमारी चक्री अच्छे से वर्क करे अब रोकेट फ्यूल को जमाने के बाद हम फिर से इसके उपर चीकनी मिट्टी को ठोक देंगे तो अब हम इकील की मदद से इसके एक सिर्य के उपर सुराख बना लेंगे जहां तक हमने रोकेट फ्यूल भरा है वहां तक हमें इस सुराख को बनाना है अब बनाने के बाद इसके अंदर हम डाल देंगे पटाके का फ्यूज। पटाके का फ्यूज। डालने के बाद इसके अंदर थोड़ा सा गन पाउडर डाल देंगे और इसे टाइट कर देंगे प्यूज। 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 लाइट का प्यूज। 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 झाल झाल परकार से हमें दो सिलेंडकर का यूज़ करके हम चकरी बनाएंगे और उसके नीचे वाली तरफ यूज चक्री का पेंदा लगा दिया तो अब हम इस चक्री का टेस्ट करके डेखते है कि यह कैसे वर्क करती है कि कि अई कि अई एल मॉसानी में अई अघकर रहें हम जए जा लिए शे इंग